Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Department of Women and Child Development WCD Delhi की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो वैकेंसी इनवाइट की गई है वो है आपके वेरियस पोस्ट के लिए। और ये जो वैकेंसी है, सबसे पहले बता दूं मैं आपको, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसी रहेगी। कॉन्ट्रैक्ट बेस पे ही आपकी यहाँ पर जॉब लगेगी। यदि आप कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसी में काम करना चाहते हैं, एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड जो भी आपको एलिजिबिलिटी कंडीशंस चेक करनी है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे होंगे, पोस्ट वाइज आपको यहाँ डिटेल दी गई है, कौन सी भी पोस्ट में आप अप्लीकेबल हैं आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में आपको दिए गए लिंक पर जाना है और इसकी सभी डिटेल को चेक करना है। और वहाँ पर सभी डिटेल को चेक करने के बाद आपको जो है अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिल जाएगा यदि आप एलिजिबल हैं। और आपको यहाँ पर अप्लाई रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन कर सकते हैं, अपने जो फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं। और 11 मई 2020 इसकी लास्ट डेट आपकी रहेगी। सबसे पहले फ्रेंड्स आप क्लिक करेंगे अप्लाई रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर, आपके सामने जो रजिस्ट्रेशन पेज है ये आपका ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो डिटेल फ्रेंड्स आपको फिल करनी है रजिस्ट्रेशन पैनल में, इसमें सबसे पहले टेंथ एग्जाम रोल नंबर है, तो आपके टेंथ का आप रोल नंबर यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद आपको जो आपने टेंथ है वो कौन से ईयर में पास की है वो आप यहाँ फिल करेंगे। आपका टेंथ का जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर फिल करना है और आपको दो डेसिमल तक यूज़ करना होगा। ट्वेल्थ में फ्रेंड्स आपकी कितनी परसेंटेज है वो भी आप यहाँ पर फिल करेंगे। और इसके बाद आपका नाम, आपका फादर नेम, हस्बैंड नेम या फिर मदर नेम, आप जो भी देना चाहें वो आप दे सकते हैं। इसके बाद डीओबी आपको देनी है, तो डीओबी का जो फॉर्मेट है वो कुछ इस तरह से आपका यहाँ पर रहेगा। इसके बाद आपका जेंडर है, आपका जेंडर आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपका पोस्टल या प्रेजेंट एड्रेस जो है वो आप यहाँ पर देंगे। इसके बाद है स्टेट, तो फ्रेंड्स आपका जो भी स्टेट है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो आप यहाँ मेंशन करेंगे, आपका पिन कोड आप यहाँ मेंशन करेंगे। आप जो है आपकी जो एज है, एज क्राइटेरिया है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एलिजिबल है या नहीं है उसकी जानकारी आप यहाँ पर देंगे। उसके बाद आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर, आपकी मेल आईडी आपको यहाँ देनी होगी और आपका जो कास्ट कैटेगरी है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करनी होगी, जनरल, ओबीसी, एससी या एसटी, तो जो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद जो ये कैप्चा कोड आपको दिया गया है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ फिल करना है और उसके बाद यहाँ से आपको सबमिट करके अपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं और अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ और एक कैप्चा कोड फिल करके आप इसको यहाँ से करेंगे लॉगिन। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले जो होम सेक्शन है, यहाँ पर आपकी जो पोस्ट एंड पर्सनल डिटेल्स जो पैनल है ये आपका ओपन होगा।
और यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपको शो करेंगी। आपको यहाँ स्टेप दिए गए हैं किन किन स्टेप में आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उसके बाद एक्सपीरियंस सेक्शन, फोटोग्राफ, सिग्नेचर और लास्ट में प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन है। तो आपको सबसे पहले पर्सनल डिटेल जो पैनल है ये आपको देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर एक नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा, आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें आपको सेलेक्ट करनी है पोस्ट अप्लाइंग फॉर। तो आप किस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए फ्रेंड्स आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपकी जो डिटेल्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो भी अगर फील्ड आपका ब्लैंक है उसको आप यहाँ पर दोबारा से सेलेक्ट कर सकते हैं और इसके बाद आप यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट सेक्शन है ये आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है। तो सबसे पहले आपके हाई स्कूल मतलब टेंथ क्लास और उससे हायर सेकेंडरी ट्वेल्थ क्लास की आपको एंट्री करनी है, ग्रेजुएशन की एंट्री करनी है। यदि आपके पास पीजी या कोई भी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है वो आप सेलेक्ट यहाँ से कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ईयर ऑफ पासिंग आपको यहाँ पर देना है, आपने इसको कब पास किया है तो अपना जो ईयर है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले ग्रेजुएशन में आपने क्या किया है वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आप यहाँ देना चाहें, जो भी आपने ग्रेजुएशन की है वो आप यहाँ दे सकते हैं और आपका जो पासिंग ईयर है वो भी आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद सब्जेक्ट नेम में आपको डिटेल देनी है तो टेंथ क्लास के लिए आप सिर्फ ऑल जनरल सब्जेक्ट भी लिख सकते हैं। अगर आप सब्जेक्ट वाइज एंट्री करना चाहें तो आप सब्जेक्ट वाइज एंट्री भी कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है आप कैसे इसमें जो है एंट्री करना चाहेंगे। इसके बाद आपके पास अगर ट्वेल्थ में जो जो सब्जेक्ट्स हैं वो आप यहाँ पर इस तरह से मेंशन कर सकते हैं। सेम ग्रेजुएशन की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है आपकी सब्जेक्ट की एंट्री करनी है। अगर आपकी सब्जेक्ट तीन से ज़्यादा है या चार से ज़्यादा है तो आप क्या कर सकते हैं, अपनी स्ट्रीम का नाम भी यहाँ पर दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको यहाँ नहीं होगी। तो आपको बेसिकली ध्यान क्या रखना है, जो आपकी प्रॉपर तीन सब्जेक्ट्स होती हैं फाइनल ईयर की वो आप यहाँ लिख सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आप यहाँ पर अपनी जो स्ट्रीम या डिसिप्लिन है वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी सेक्शन है तो आप यहाँ पर आपका जो बोर्ड या यूनिवर्सिटी है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। पूरा नाम आप लिखने की कोशिश कीजिए और उसके बाद आपका बोर्ड का नाम लिखिए, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम लिखिए और यहाँ पर आपको परसेंटेज की एंट्री करनी होगी। तो आप यहाँ पर उस चीज़ की डिटेल कर देंगे। यदि आपने पीजी या फिर कोई भी एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन आपने पास है, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, आप उसकी जो वैल्यू है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ईयर ऑफ पासिंग की सेम आपकी डिटेल आपको एंटर करनी है और यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट आपको करना है। इसके बाद का फ्रेंड जो नेक्स्ट सेक्शन है ये आपके लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी का है। तो आपको इंग्लिश, हिंदी या फिर इसके अलावा कोई अदर लैंग्वेज पढ़ना, बोलना, लिखना आता है, आप उसमें यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट सेक्शन है उसकी बात करते हैं तो यहाँ पर अगर आपके पास कोई भी ट्रेनिंग या वर्कशॉप की आपके पास डिटेल अवेलेबल है तो आपकी जो ट्रेनिंग या वर्कशॉप का जो नाम है, इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन या उसकी लोकेशन क्या है और पीरियड कब था आपका ट्रेनिंग का वर्कशॉप में, वो कब से कब तक आपने यहाँ पर जो है ट्रेनिंग की है उसकी जानकारी आप दे सकते हैं। इसके बाद है आपके एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड्स एंड एक्सपीरियंस का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो है सबसे पहले आपकी ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट का नाम देना है, आपने कहाँ पर वर्क किया है आपने एक्सपीरियंस को शो करने के लिए। इसके बाद किस पोस्ट पर आप काम करते थे उस पोस्ट का नाम लिखना है, कब से कब तक आपने काम किया है उसकी जानकारी आप उस कैलेंडर के माध्यम से दे सकते हैं। और शॉर्ट में आपके जो नेचर ऑफ वर्क है या रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो आप काम करते थे उस पोस्ट पर या डेजिग्नेशन पर रहते हुए उसकी जानकारी आपको देनी है। जैसे सुपरवाइज करते थे, मेंटेनेंस करते थे, जो भी आपके यहाँ पर नेचर ऑफ वर्क था उसकी जानकारी आप शॉर्ट में यहाँ पर अवेलेबल कराएंगे। इसके बाद नीचे है रेफरेंसेस पर्सन का ऑप्शन। तो यहाँ पर आप कोई भी दो लोगों के जो पर रेफरेंस है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसमें उनका नाम आपको यहाँ देना है, वो अगर किसी पद पर काम करते हैं तो उसका पोस्ट का नाम देना है, ऑर्गेनाइजेशन का नाम देना है और मोबाइल नंबर देना है। ज़रूरी नहीं है वो गवर्नमेंट कर्मचारी हों, अगर वो प्राइवेट वर्कर भी हैं तो भी आप उनके कंपनी का, ऑर्गेनाइजेशन का नाम आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो आपको यहाँ पर अपने रिलेटिव के अलावा या आपके घर के सदस्य के अलावा यहाँ पर जो पर्सन्स हैं उनकी एंट्री आपको यहाँ पर करनी होती है, तो ये आप यहाँ पर कर देंगे। इसके बाद अगर आप स्टिल वर्किंग करते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं करते हैं आप नो कर सकते हैं। आप जो भी यहाँ डिटेल फिल करेंगे टोटल नंबर ऑफ एक्सपीरियंस आपका यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद आप यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट सेक्शन है ये है आपके अपलोड फोटोग्राफ का। तो यहाँ पर देखिए आपको सिर्फ फोटोग्राफ अपलोड करनी है जिसका जो साइज है वो आपको 50 केबी तक ही रखना है, मतलब इससे नीचे आप साइज रखेंगे। जेपीजी फॉर्मेट आपको यूज़ करना है, ब्राउज के माध्यम से आप सेलेक्ट करके फोटो को यहाँ अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट सेक्शन है ये है आपके अपलोड सिग्नेचर का। तो आपको यहाँ पर जो सिग्नेचर है वो भी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है और इसका भी साइज आपको यहाँ पर दिया गया है 50 केबी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसको करना होगा फाइनल सबमिट, क्योंकि आपकी जो डिटेल्स हैं वो सभी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगी, कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस आपकी यहाँ पर नहीं लगती है। और इसके बाद आप यहाँ पर इसको डिक्लेयर करेंगे और सभी जानकारी को चेक करेंगे, इंश्योर करेंगे सभी डिटेल आपकी सही है, कोई भी मॉडिफिकेशन आप इसमें नहीं कर पाएंगे। एक बार आप इस फाइनल सबमिट पर क्लिक करते हैं। फाइनल सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर या पीडीएफ में अपने कंप्यूटर या पीसी पर सेव करके रख सकते हैं फ्यूचर रेफरेंस के लिए। बाकी की जो जानकारी है वो आपको आपके रजिस्टर मेल आईडी पर और आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ही आपको लगातार दी जाएगी। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है और यहाँ पर ही ध्यान रखिएगा दो वैकेंसीज हैं आपकी, तो आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट एक ये रही आपकी, एडवर्टाइजमेंट आपकी ये रही। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं वेरियस पोस्ट के लिए जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वैकेंसी है, आप इसमें कर सकते हैं।
और फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा और बाकी की जानकारी के लिए देखते रहिए A24 knowledge. And last, thanks for watching.